और अब आपको लिए चलते हैं विर्थम अंत्राले की प्रेस कॉंफरेंस में और प्रमुक्ता से उन क्षेत्रों के लिए जहां पर स्वास्त की सुविधाएं उस तर पर नहीं पहुंच पाई थी अंडिजर्वड एरियास जो थे उनको मदे नजर उनको ध्यान में रखकर उस उदेशय के साथ की चकित्सा के अधारबू ढांचे के विस्तारी करण के लिए इस पैसे का इस्तमाल किया जाएगा और इसमें जो गरंटी कवर है वो उन प्रजेक्ट्स के लिए जिसका विस्तारी करण हो रहा है उनके लिए भी जो नए प्रजेक्ट्स हैं उनके लिए भी लेकर आए हैं जिसमें स्वास्त और चकित्सा के अधारबू डांचे को बल मिलेगा लेकिन ये आठ महानगरों के अलावा जितने क्षेत्र हैं उसके लिए दिया जाएगा इसमें गरंटी की कवरेज जो है वो 50% व जाएकि चाहिए विस्तारी करण के लिए lub या नए प्रजेक्ट्स के लिए तो एषब ट इसमें और गेरंटी की अफ़्दी तीन वर्ष तक की रहेगी इंट्रस्ट रेड जो है इसको वो सीमा इसकी लगाई गये 7.9.5 प्रतिशत जो मार्केट से बहुत कम भी है और इसके लावा इसकी ग्रेंटी जो है वो नैशनल क्रेटिट ग्रेंटी ट्रस्ट कंपनी देगी जो बाकी के सेक्टर से हेल्थ सेक्टर के लावा उनके लिए 60,000 क्रोट पे का इसमें प्रावध प्रतिशत रहेगा. मतड को बात की देख्या एसक्तर सेक् sabя में जो अथा ओ सेक्तर इखी जो जो है हॉ। ऑल्र इसकतर रहे हॉट अ ज़िपना व्रतिध सेक्ट जो वारति ग्रती. अजित प्रतिवाना जो जो Noch ये वसकांपना उसक्तव्स scheme. Now here, sector-wise details will be given sooner based on the evolving needs and the overall cap for admissible guarantee has been raised to 4.5 lakh crores. पिछली बार भी Emergency Credit Land Guarantee Scheme, जिसमें कुल मिलाकर 3 lakh crore पे का प्रावधान किया गया था, ECLGS 1.0, 2.0, 3.0 के अंतरगत बहुत सफल रही और कुल मिलाकर 2,79,000 crore पे इसके माद्यम से वियपारियों को, कारोबारियों को दिया गया और ये 20% अधरिक्त कारेशील पूंजी थी पहले और दूसरे चरण के लिए और तीसरे में तो 40% तक कि इसको किया गया था, और इसमें लगबग 12 प्राविट सेक्टर बैंक, 12 पब्लिक सेक्टर बैंक, 25 प्राविट सेक्टर बैंक और बाकी जो गयर वित्यस कंपनीज हैं, अन्बी अफ्सीज हैं, उनके माध्यम से इस पैसे को दिया गया, अब इसकी लिमिट जो है, वो सविकारिय गरंटी की, उस पर भी जो अमाउंट प्रपोस्ट है, जो सविकृत है, उस पर उसको वृद्धी करने की बात कही गई है, ताकि और लोगों को इसका लाब मिल सके, जो 20 परसेंट उनकी आउटसेंडिंग लोन लिमिट है, उस पर इसको प्रतेकरण पर बगाया, जो है, उसके इसाब से किया जाएगा, और सेक्टर वाई जैसे इसकी आगे-ागे मांग भी बढ़ेगी, उसको ध्यान में रखकर बा करोड तक कि उसको इसमें लाब दिये गए है, उसको आगे भी इसको ऐसे जारी रखा जाएगा, ओवराल इसकी जो कैप है या सीमा है, एडमिसिबल ग्रेंटी जो सभीकारे ग्रेंटी की है, वो अब तीन लाग करोड से बढ़ा कर साड़े चार लाग करोड कर दी है, तीन करोड में, यानि कि 50% की और वरिद्धी करके साड़े चार लाग करोड पे इसको किया गया है, जिससे बहुत जादा लाब कारबार वेफसाय करने वालों को मिलेगा, एमर्जेंसी क्रेट लाइन ग्रेंटी स्कीम के मातल से. The next one is a totally new scheme. This is a credit guarantee scheme to facilitate loans through the MFIs, microfinance institutions. We aim to reach out to 25 lakh persons who are absolutely smallest borrowers from the MFI, and this would be a maximum loan of 1.25 lakhs to an individual, and the rate will be at least 2% below the maximum rate which is prescribed by the RBI. So the focus of this will be on new lending and not on repayment of old loans. Clearly, all kinds of stressed accounts can also benefit from it, and that is why we have mentioned that all defaulters also, so long as they are 89 days or less, meaning if the default is only within the 89 days, even they get covered, which means only the NPAs will not be covered, stressed will also be covered. Now, this entire scheme will be till 31st March 2020, or till such a time the 7,500 crores of guarantee which is getting insured is exhausted, either this or that, whichever is the earliest. The guarantee which is being given is up to 75% of the default amount, and this duration is for three years. The loan duration is for three years. So we hope to cover 25 lakh, the smallest of small MFI clients, which means MFIs are normally widely spread in the hinterland, which is really the smallest, you know, towns, very small towns, and therefore we want to reach out to them, and that is best done through the MFI, and that is why we have taken this route. So there will obviously be a joint lending group kind of a framework, wherein the NBFC, which has a link with them, the MFI, will all be in the loop, but that is how we expect to reach the smallest of small borrowers. They could borrow it for any one of the purposes for which they would like to take money from the MFI. Credit Grantee Scheme, this is a new project you have brought to you, which will be given by the credit guarantee scheme, and the credit guarantee scheme will be given by 25 lakh people, and the micro finance institutions will be given by the micro finance institutions. 7,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 की guidelines जो निर्धारित हैं उसके अनुसार ही interest rate दो प्रतिशत कम होगा maximum prescribed rate से कम होगा निर्धारित rate से दो प्रतिशत कम होगा तो इससे भी उधार करताओं को लाब मिलेगा और इसकी जो समय अवधी है वो तीन वर्ष की होगी maximum लोन जो tenure है इसका समय सिवह maximum तीन वर्ष की होगी और असी प्रतिश्यत सहाइता जो है वो माइक्रो फरेंस इंस्टिशन को व्रिद्धी शील उधार देने के लिए करनी पड़ेगी incremental lending के लिए करनी पड़ेगी यह उसमें कहा गया है और यह जो कर उधार करताओं को दिया जाएगा यह बिल्कुल RBI guidelines के अनुसार होगा जैसे lenders के लिए जो guidelines है borrowers के लिए जो guideline है जेल जी के अंदर गत्भी और ceiling भी जो household पर है उसको भी income debt और यह सारी बाते ध्यान में रख कर किया जाएगा पात्र कौन हो सकते हैं यह बड़ा महत्पूर्ण यहां पर है योग यह लोग कौन होंगे पात्र कौन होंगे अगर कोई defalter भी जिसका 89 days तक जो उन्हें अभी अपनी ब्याज की किष्ट वापिस नहीं की default किया होगा ऐसे उधार करताओं को भी उसमें पात्र माना जा सकता है उनको भी इसका लाब मिलेगा ग्रेंटी इसमें 75 प्रतिशय तक दी जाएगी और तीन वर्ष्ट का उसके समय अब दी रहेगी नैशनल क्रेडि ग्रेंटी ट्रस्ट के माध्यम से होगी और इसमें कोई ग्रेंटी फीचार्च नहीं की जाएगी इसमें लगबग साथ दार पांसो क्रोड प्या का प्रावधान होगा और 31 मार्च 2021 तक 31 मार्च 2021 तक इसकी अवदी है या पचातर सो कोड पहले इसमाल हो जाएता भी एक तिसमार्च 2022 तक इसका लाब आप उठा सकते हैं we move over to the fourth of the eight relief packages that I mentioned this pertains and this is a totally new thing we are trying to help revive tourism we are extending financial support to more than 11,000 registered tourist guides travel and tourism stakeholders so this is a totally new one as I said earlier this scheme will cover about 10,700 regional level tourist guides who are recognized by ministry of tourism and tourist guides who are recognized by state governments travel and tourism stakeholders which is literally the terminology used to talk about travel agents I suppose who are recognized by ministry of tourism will also be covered here presenting V News app available on Google Play and App Store download it now now you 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 you